दुश्क्रिति देर हाते आक्रांतो और नोग बुश्रामी गुरुतर ओभीजोग सोनिया गांधिर विरुथे मेरे कार को पैरलल एक बाइक जा रही थी और उस बाइक में दो लोग थे वो मेरी तरफ देख रहे थे तो थोड़ी देर आगे मैंने देखा कि उन्होंने मुझे ओवर्टेक की एक दो बार मुझे देखकर फिर मुझे ओवर्टेक की और ओवर्टेक करके उन्होंने रास्ते क बीच में रास्ते को उन्होंने अपनी बाइक बंद कर दी तो मुझे लगा शायद उनकी गाड़ी बाइक में कोई प्रॉब्लम है तो मैंने भी अपनी गाड़ी स्लोडाउं की और मैंने थोड़े लिफ्ट साइड से मैंने जाने की कोशिश की तब उनमें से एकने पॉइंट करते हुए मेरे बाइक को थोड़ा टर्ण किया और मेरे बाइक को मेरे गाड़ी के बिल्कूल करीब ले आए और उस समय मैंने अपने मेरे वाइफ ने मेरे सर को नीचे किया मैंने थोड़ा ड़क किया और तब मैंने देखा कि उनमें से एक ने बहुत बार मेरे गाड़ी की राइट हैंड साइड सामने की खिर्की को तोड़ने की कोशिश की और उसको बहुत मार रहे थे गाड़ी को और एक गाली दे रहे थे और एक मार रहे थे दोनों मारना शुरू किया कि शीशा तूटे क्योंकि मैं मेरे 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 खिर्की जो थी बंद थी इसलिए वो अपने पाउं को रखा और थोड़ा और आगे मुव करने की कोशिश की ताकि उनको अवाइड करते हुए मैं आगे जाओ तब उन्होंने अपने हाथ से या अपना कोई बैग वैक था वहां से कोई बॉटल निकालके पूरे गारी पे कोई लिक्विट उन्होंने फेकना शुर मैंने लेफर से टर्न करके मैं आगे निकला जब मैं आगे निकला और मैं ये फिर से बता दू कि मेरे घाडी की खिर्की को तोड़ने की कोशिश की गई तीन-चार बार उन्होंने करीब एक मिनिट तक वो गारी के खिर्की को मारते रहें अगर कोई उसमें इंपक्ट नहीं हुआ और थोड़ी मैंने दूरी पे जब मैं आगे बाइक को छोड़के मैं जब आगे निकला तो मैंने पीछे देखा कि मेरे जो सिक्यूरिटी थे उन्होंने उनको रोका है सिक्यूरिटी गार्ड है वो भी आया और उन्होंने बोला कि नहीं उनको पकड़ा है और वो कॉंग्रेश के है और फिर जब वो security गार्ड में रहा है तो उन्होंने बोला कि उनको पकड़ा है उनको पुलिस्टेशन ले जा रहे है questioning के लिए और उन्होंने बोला कि वो यूद कॉंग्रेस के हैं जिनको मुझे सबक सिखाने के लिए उनको भेजा गया था तो फिर ये कॉंग्रेस के workers को police station ले गए और मैं आज खुल कर आप सब को पता है कि मैंने सोनिया गांधी पर सीधे और तीखे सवाल रखे हुए तो मैं आज खुल कर खुल कर आज मैं सोनिया गांधी को कहना चाहता हूं कि आप और आपकी सारी परिवार सबसे कायर है डरपोक है जो आपको लगा कि मुझ पे और मुझ पे और मेरे वाइफ पर आप अटेक कर सकते हैं मुंबाई के बीच सड़क में तो करिया आप अटेक आप जितना करना चाहिए आप करिया आप अपने गुंडो को लाईए अपने गुंडो के फॉच को लाईए मैंने तो आज टीवी पे बोल दिया है कि मैं आपसे नहीं डरता मैं तो औ और मैं सारे दर्शकों को और एक बात बता दूँ कि आपको सब को पता है कि पांच राज्यों में आज मेरे खिलाफ इन्होंने पताने कितने दर्जनों केस फाइल किये हैं और उन्होंने कहा है कि मेरी गिरफतारी होनी चाहिए। कि अपैक करवाना चाहता है करिए मगर एक बात याद रखिए कि भारत के लोग हमारे साथ हैं हमारे साथ हैं मैंने आज बोला प्रोग्राम कर, मैं अपने स्टूडियो में बैठा हूँ, आओ मेरे गिरफतारी करूँ, और अगर मैं जब ऑफिस से घर आता हूँ, घर से ऑफिस आता हूँ, आप अपने गुंडों को भेज के मेरे पर अटाक करवाना चाहता है, करिए, मगर एक बात याद रखिए, कि भा हारत के लोग हमारे साथ हैं, हमारे साथ है, और कर लीजिए, आप किसी का कुछ नहीं बिगार सकती है, आपसे कोई नहीं डरता है, और सवाल और पुछेंगे लोग आपसे, आज आपने मेरे पर अटाक की है, ठीक है, आप विफल हो गई, करेंगे ट्राई फिर से, और मैं पिर से कहना चाता हूँ, अगर मेरे पे कोई अटेक हो, उसके लिए सिर्फ एक व्यक्ति और एक परिवार जिम्मेदार है, वो है वाडरा परिवार और सोनिया गांधी, उनको पता है कि पिछले दस सालों से मैंने सवाल उठ रहे हैं, और वो मेरे आवास को दबा नहीं पाए तो करिये आपकी सरकार है, आपके गुंडे है, आपकी फौज है, करिये मुझ पर अटेक, मगर फिर भी कहूंगा सोनिया गांधी, थोड़ा सोच लीजिए आप, भारत के लोग आपके खिलाफ है, आपका परदा फाश हो गया है, आज आपने मेरे पे अटेक की है, अपने कुंडों को भेजा है, और सारे भारत के लोग जान लें, कि रिपब्लिक भारत, रिपब्लिक नेटवर्क ना डड़ेगा, और ना कैर करेगा, ये हजारों बार मुझ पर अटेक कर लें, देश की जनता हमारे साथ है, तन्यवाद,